नमस्कार दोस्तों, मैं अंकित वर्मा एक बार फिर से स्वागत करता हूं आपके अपने channel Ankit Verma all HP notification में। तो दोस्तों, जैसे कि आप थंबनेल पे देख ही चुके हैं कि अभी की जो आज की ताज़ा खबर है कि हिमाचल प्रदेश में जो है एक दिन में जो है पचपन नए कोरोना पॉजिटिव मामले आए हैं। तो कहाँ कहाँ के ये मामले आए हैं और कितने मरीज़ जो हैं एक दिन में ठीक हुए हैं, अब कितने एक्टिव केस हैं, कुल कितना आंकड़ा पहुंचा है और कितने मरीज़ जो है अब तक ठीक हुए हैं, पूरी जानकारी आपको इस वीडियो में मिलने वाली है। तो वीडियो पर एंड तक बन रही है। अगर आपने अभी तक वीडियो को शेयर नहीं किया तो वीडियो को शेयर करके लाइक कर दें और चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें। जिन्होंने चैनल को सब्सक्राइब कर लिया है वो साथ में बेल आइकन को दबा लें ताकि आप तक मेरी हर नोटिफिकेशन सबसे पहले पहुंच सके। तो चलिए दोस्तों, वीडियो को जो है शुरू करते हैं। तो देख सकते हैं आपके सोलन में 28, प्रदेश भर में कोरोना पॉजिटिव मामले जो हैं आए हैं पचपन। तो प्रदेश भर में जो है पचपन कोरोना पॉजिटिव मामले टोटल आए हैं, जिसमें से डिस्ट्रिक्ट सोलन से ही अट्ठाईस मामले जो हैं आए हैं। आगे बताया है कि हिमाचल में शुक्रवार को पचपन कोरोना पॉजिटिव मामले सामने आए हैं। इनमें सबसे ज़्यादा सोलन में अट्ठाईस, मंडी में आठ, कांगड़ा में सात, ऊना में पाँच, सिरमौर तीन और हमीरपुर चंबा में दो दो मरीज शामिल हैं। वहीं प्रदेश भर में जो है इकहत्तर मरीज जो है स्वास्थ्य भी हुए हैं। मंडी में आए आठ मामलों में सुंदरनगर के महादेव में पहले से संक्रमित जवान सैन्य जवान और उसकी पत्नी के बाद उनका पाँच साल का बेटा और तेरह साल की बेटी भी जो है पॉजिटिव पाई गई है। कांगड़ा में सात संक्रमितों में दो सैन्य जवान शामिल हैं। हमीरपुर जिले के हरमिंदर और लोहरडा में एक एक मरीज सामने आया है। सिरमौर जिले में जहां तीन लोग पॉजिटिव निकले, वहीं तीस ने कोरोना से जंग जीत ली है। तो इसके साथ ही प्रदेश में कोरोना संक्रमितों का आंकड़ा जो है दो हज़ार पाँच सौ चौंसठ पहुंच गया है। इनमें एक्टिव केस जो है एक हज़ार छिहत्तर हैं। अब तक जो है चौदह सौ उनासठ मरीज जो हैं ठीक हो गए हैं और बारह की जो है हिमाचल प्रदेश में कोरोना से मौत हुई है और पंद्रह जो हैं वो राज्य के बाहर चले गए हैं। औद्योगिक क्षेत्र बीबीएन में कोरोना के जो है अट्ठाईस नए मामले प्रकाश में आए हैं। इनमें health worker, health care worker सहित उद्योगों के कामगार, बाहरी इलाके से आए यात्री और पूर्व संक्रमितों के संपर्क वाले लोग शामिल हैं। इनमें रैंडम सैंपल से आए नए लोग भी शामिल हैं, जिसमें उद्योग के अलावा अन्य जगह से शामिल हैं। ताज़ा तरीन मामलों में नालागढ़ के दो हेल्थ केयर वर्कर, बसंती बाग बद्दी से पूर्व संक्रमित के संपर्क में आकर पॉजिटिव हुए तीन। गुरु माजरा कॉलोनी में पाँच यात्री जो है मैकलोड फार्मा के पूर्व संक्रमित के संपर्क में आने से ग्रीन लैब पंजेहरा में रैंडम सैंपल में तीन, एक अन्य जगह से रैंडम सैंपल से पाँच, हाउसिंग बोर्ड फ़ेज़ तीन बद्दी के संक्रमित के संपर्क में आकर पॉजिटिव हुए छः, स्टील वर्ल्ड कंपनी व सिक्का होटल बद्दी से दो यात्री और चिकित्सक के परामर्श पर एक व्यक्ति जो है पॉजिटिव आया है। जिला स्वास्थ्य अधिकारी डॉक्टर एन के गुप्ता ने जो है बताया कि सभी संक्रमितों को कोविड अस्पताल एवं कोविड केंद्र शिफ्ट में जो है किया जा रहा है। दादा दादी और छः वर्षीय पोते समेत जो है पाँच लोग कोरोना पॉजिटिव। तो जिला ऊना से शुक्रवार को कोविड नाइन्टीन की जाँच के लिए मेडिकल कॉलेज टांडा में भेजे गए सैंपलों में पाँच की रिपोर्ट पॉजिटिव आई है। इनमें से एक ही परिवार से दादा दादी और छः वर्षीय पोते संक्रमित जो है पाए गए हैं। जानकारी के अनुसार जो है उपमंडल ऊना के गाँव बटोली से चौंसठ साल का व्यक्ति, उसकी अठावन साल की पत्नी और छः साल का पोता है। गौर हो कि इस छः साल के बच्चे का पिता पहले ही संक्रमित है, उसके संपर्क में आने से तीनों पॉजिटिव हुए हैं। वहीं चौथा अंब उपमंडल के गाँव ठट्ठल का पैंतीस वर्षीय युवक जो है पॉजिटिव है। यह लुधियाना से आया था और घर पर क्वारंटीन था। वहीं पांचवा पॉजिटिव मामला भी उपमंडल अंब का है। इसमें गाँव खरो की इकतीस साल के ग्वालियर से लौटी महिला पॉजिटिव है, इसे भी होम क्वारंटीन किया गया था। सीएमओ डॉक्टर रमन शर्मा ने कहा कि जिला ऊना से कोविड जाँच के लिए 180 सैंपल भेजे गए थे। इनमें से पाँच पॉजिटिव, एक सौ चौहत्तर नेगेटिव और एक सैंपल रिजेक्ट हुआ है। वहीं सात संक्रमितों के फॉलोअप सैंपल में रिजेक्ट हुए हुआ है। सात संक्रमितों के फॉलोअप सैंपल में से छः पॉजिटिव और एक नेगेटिव है। इसके साथ ही जिला में संक्रमितों की कुल संख्या 207 हुई है। इनमें से एक सौ सैंतालीस रिकवर और 60 एक्टिव हैं। वहीं जिला में चौदह माइग्रेटेड इनके मामले आ चुके हैं। इनमें से आठ रिकवर और छः एक्टिव केस हैं। सेना के दो जवानों सहित जो है सात पॉजिटिव। कांगड़ा जिले में कोरोना के मामले कम होने का नाम नहीं ले रहे हैं। शुक्रवार को भी सेना के दो जवानों सहित जो है वो सात नए मामले सामने आए हैं। वहीं अच्छी खबर यह भी है कि आठ लोगों ने महामारी को मात दी है। 16 जुलाई को लेह से लौटा सेना का जवान कोरोना संक्रमित पाया गया है। यह पालमपुर के बंदला गाँव का रहने वाला है। वहीं कोरोना पॉजिटिव बेटे के संपर्क में आने से बैजनाथ के मदेहड़ गाँव की इकतालीस वर्षीय उसकी मां भी पॉजिटिव आई है। इन दोनों को सैन्य अस्पताल पालमपुर शिफ्ट किया गया है। इसके अलावा बैजनाथ के धनक गाँव का बावन वर्षीय व्यक्ति पॉजिटिव पाया गया है।
वह बीस जुलाई को जलंधर से आया था। वहीं मुंबई से 22 जुलाई को लौटा पालमपुर के मौलीचक गाँव का बावन वर्षीय व्यक्ति भी संक्रमित पाया गया है। दोनों को कोविड अस्पताल धर्मशाला भेजा गया है। उपमंडल फतेहपुर के रे गाँव का 45 वर्षीय व्यक्ति जो है बिना किसी ट्रैवल हिस्ट्री के पॉजिटिव पाया गया है। वहीं फतेहपुर के हटली गाँव का 22 साल का युवक कोरोना की चपेट में आया है। यह युवक 19 जुलाई को राजस्थान से आया था। दोनों को कोविड केयर सेंटर डाट भर्ती किया गया है। इसके अलावा सैन्य अस्पताल योल में भर्ती एक जवान कोरोना पॉजिटिव आया है। योल अस्पताल में ही उसका उपचार जो है चल रहा है। सिरमौर ज़िले के गोविंदगढ़ मोहल्ला नाहन में कोरोना का हमला थमने के बाद अब शहर के दूसरे हिस्सों में लगातार मरीज़ बढ़ रहे हैं। हालाँकि मरीजों के ठीक होने की रफ्तार भी बेहद तेज है। शुक्रवार देर शाम doctor Y S Parmar medical college से आई रिपोर्ट में तीन और पॉजिटिव पाए गए। इनमें दो पूर्वीय मोहल्ला और एक अपर स्ट्रीट नाहन क्षेत्र का मामला बताया जा रहा है। तीनों को कोविड के सेंटर के लिए शिफ्ट किया जा रहा है। नाहन शहर में कोरोना के मामला लगातार बढ़ रहे हैं। वीरवार को शहर में 22 लोग जो है कोरोना पॉजिटिव जो है पाए गए हैं, पाए गए थे। इनमें चौदह लोग ऐसे थे जो पहले से संपर्क में आए लोगों के प्राथमिक संपर्क में थे, जबकि एक सेना का जवान और विदेश से लौटी युवती भी कोरोना संक्रमित पाई गई। अब शुक्रवार रात को आई रिपोर्ट में तीन और कोरोना पॉजिटिव पाए गए हैं। पूर्वीय मोहल्ला में एक महिला कुछ दिन पहले संक्रमित संक्रमित पाई गई थी। जानकारी के अनुसार आज कुल 240 नए सैंपल, 40 फॉलोअप सैंपल और दो रिपीट सैंपल जाँच के लिए भेजे गए थे। दोपहर को आई रिपोर्ट में 40 फॉलोअप सैंपल की जो है रिपोर्ट में पाँच की रिपोर्ट आनी शेष थी, जिसमें तीन की रिपोर्ट नेगेटिव आई है। इसके अतिरिक्त नए सैंपल में से 132 की रिपोर्ट नेगेटिव आई है, जबकि 100 सैंपल की अभी जाँच चल रही है। देर रात आई रिपोर्ट में तीन जो है नए पॉजिटिव मामले आए हैं, जिसमें पूर्वीय मोहल्ले की उनतालीस वर्षीय महिला, छब्बीस वर्षीय युवक तथा अपर स्ट्रीट के अठावन वर्षीय पुरुष की रिपोर्ट पॉजिटिव आई है। नए मामले आने और तैंतालीस लोगों के ठीक होने के बाद ज़िले में अब एक्टिव मामलों की संख्या एक सौ तिहत्तर रह गई है। बताया जा रहा है कि आज पॉजिटिव आए लोग पहले से पॉजिटिव आए लोगों के प्राथमिक संपर्क में थे। जिला दंडाधिकारी डॉक्टर आर के प्रोथी ने जो है इसकी पुष्टि की है। उन्होंने बताया कि तीनों को कोविड केयर सेंटर के लिए शिफ्ट किया जा रहा है। तो दोस्तों, ये थी अभी की आज की ताज़ा खबर। तो अगर आपने अभी तक वीडियो को शेयर नहीं किया तो वीडियो को शेयर करके लाइक कर दें और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें ताकि आप तक मेरी हर नोटिफिकेशन सबसे पहले पहुँच सके। धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।